इस चैप्टर को हम दो पार्ट में आपको अच्छे से समझाएंगे तो ये पहला पार्ट है, तो आईए सबसे पहले समझते हैं कि सेल क्या है, सेल को हम क्यों fundamental unit of life कहते हैं, तो इस पूरे lecture में हम क्या क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले उस पर बात कर लेते हैं, तो देखिएगा ध्यान से, जैसा कि आपको दिख रहा होगा the fundamental unit of life, what is the cell, types of cell, some facts about the cell, कोशिका क्या है इसके प्रकार और कुछ महत्तवूर्ण तथ्या, फिर इसके बाद कोशिका के अंदर क्या क्या होता है, इसके बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे, अब बात ये आती है कि आखिरकार हम cell के बारे में क्यों पढ़ते हैं, देखिए, एक simple सी बात को में इटों की जरुवत होती है, और छोटी-छोटी इटों को जोड़ करके एक मकान तयार हो जाता है, उसी तरीके से अगर हम मकान को अपना सरीर समझते हैं, बाडी समझते हैं, तो उस बाडी में भी छोटी-छोटी इटें जोड़ी होती हैं, और उन्ही इटों को हम लोग सेल या कोशिका के नाम से जानते हैं और वही इटे एक दूसरे से जुड़ करके इस पुरे सरीर का निर्मार करती है और आप नोगों को पता होना चाहिए ये जो पूरा सरीर है इस पुरे सरीर को बनाने में असंख कोशिकाए यानि बहुत सारी कोशिकाएं इस शेल हमारी बॉडी में मुझूद होती है और आपको मालूम होना चाहिए हमारा जो ये structure दिख रहा है इस पूरा structure दिख रहा है इस structure को बनाने में cell का बहुत ही important role होता है इसके अलावा हम जो function करते हैं function का मतलब जो हमारा हाथों का movement हो रहा है या जो हमारी body का movement होता है every function and every structure of body made up from cell या ये कहा जा सकता है कि body में functional और structural जो भी होता है वो cell के तुरू होता है इसलिए आपको पता होगा इसे हम कहते हैं cell is structural and functional unit of life यानि कोशिका जीवन की संरशनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई होती है यानि कोशिका को हम संरशनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई के नाम से भी जानते हैं अब बात ये आती है कि आखिरकार cell दिखती कैसी है क्या है अब इतना तो पता हो गया कि cell के माध्यम से हम अपने सरीर का निर्मार करते हैं इस संसार में जितने भी living organism है चाहे वो plant हो चाहे वो human beings हो या जितने भी living organism होते हैं जैसे कीडे, मकोडे, इंसेक्ट, छिपकिली, मगरमच, प्लांट, पत्तियां, everything, सब कुछ cell का ही बना होता है क्योंकि every living organism have cell लेकिन इस संसार में एक ऐसा living organism भी है जिसमें किसी भी तरीके की कोई cell नहीं पाई जाती और हम उसे कहते हैं virus virus has no cell यानि virus में किसी भी प्रकार का कोई भी कोशी का नहीं पाया जाता यानि विशाणु जिसे आप कहते हैं विशाणु में किसी भी प्रकार की कोई कोशी का नहीं पाई जाती केवल उसमें genetic material होता है जो उसको survive कराने में दूसरी cell में मदद करता है तो चलिए सबसे पहले आपको समझाते हैं कि आगे के chapter में हम क्या पढ़ेंगे देखिए सबसे पहले देखिए क्या लिखा what are living organisms made of of cell is the structural and functional unit of life कोशी का जीवन की संडशनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई होती है यानि what are living organisms made of यानि living organism क्या है और living organism किस चीज़ के बने होते हैं living organism आप जानते हैं उनमें अपना खुद का momentum होता है यानि अपने खुद से वो move करते हैं अपने जैसी संताने पैदा करते हैं और साथ साथ में वहाँ cell के बने होते हैं और cell is structural and functional unit of life कोशिका जीवन की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई के नाम से जानी जाती है ध्यान लखिएगा इस बात को चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं देखिए various cells from the human body मनुष्य के सरीर में बहुत सारी कोशिकाएं होती है और सभी कोशिकाओं की संरचना अलग-अलग होती है जैसे मैं आपको दिखाता हूँ यह आपका blood है यह देखिए यह आपका blood है अब यह blood की cell देखिएगा बहुत छोटी होती है अगर मैं human beings की बात करूँ तो human beings में अगर male और female दोनों की बात करूँ तो सबसे छोटी cell आपको यही मिलेगी इसके अलावा आप देखिएगा हमारे पेट में जो muscles होती है वो cell इस तरीके से दिखती है इसके अलावा आपको मालुम होगा nervous cell इस तरीके से दिखेगी यह nervous cell होता है यह इस तरीके से यहां से जुड़ा होता है इसे हम लोग nervous cell के नाम से जानते हैं और आपको मालुम होना चाहिए nervous cell is a longest cell in human body मनुश्य के सरीर में सबसे लंबी कोशी का कौन सी होती है तो हम उसे कहते हैं nervous cell ठीक है इसके लावा यह ovule है यह ovule है अगर मैं बात करता हूँ human beings की body में सबसे बड़ी कोशी का यानि सबसे largest cell कौन सी है तो हम उसे कहते हैं ovule ध्यान रखिएगा और जो हमारी हड़ियां होती है वहां आपके सामने है और यह sperm है और यह है आपका fat cell fat cell का मतलब जो हमारी सरीर में fat या वशा या तेल जमा होता उसे हम fat cell के नाम से जानते हैं तो ध्यान रखिएगा मनुष्य के सरीर में human beings के body में जितना भी structure होता चाहिए mouth हो, bone हो, stomach हो sperm हो, ovules हो every body structure made up from cell and cell found in different structure यानि अलग-अलग structure में पाई जाती है आपके सामने है blood का structure ऐसा होता है cell का, stomach का ऐसा, ovules ऐसा sperm ऐसा, bone ये ये और सुनिए सबसे लंबी cell मनुष्य के शरीर में कौन सी होती है तो हम उसे nerve cell के नाम से जानते है सबसे बड़ी cell कौन सी होती है सबसे largest cell ovule होती है और सबसे छोटी cell कौन सी होती है तो हम उसे sperm के नाम से जानते है sperm is smallest cell in human body यानि सुक्राण मनुष्य की शरीर में सबसे छोटी कुसिका के रूप में पाई जाती है ध्यान रखिएगा अब देखिए अब आपके सामने types of cell आता है ध्यान रखिएगा इस संसार में cell two types की होती है देखो कुछ ऐसे living organism होते हैं जो केवल single cell के बने होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो multi cell यानि कई cells के बने होते हैं जैसे हम अपनी बात करें तो हम लोग क्या हैं हम कई cells के बने हुए हैं लेकिन अगर हम bacteria की बात करें लेकिन अगर हम amoeba की बात करें अगर हम mycoplasma की बात करें तो ये सब क्या होते हैं केवल single cell के बने होते हैं और मालूम होना चाहिए bacteria हो या amoeba हो अगर इनका एक cell खतम हुआ तो इनकी life खतम हो जाएगे लेकिन अगर हमारा एक cell खतम हुआ या दस cell खतम हुआ तो फिर से वो reconstruct होने का काम कर जाता है इसका मतलब यह हुआ कि इस संसार में two types के living organism होते हैं unicellular होते हैं and multicellular होते हैं आपको पता होगा जैसे घर में नाम किसी का चिंटू है और नाम स्कूल में रमेश होता है उसी तरीके से मनुष्य के सरीर में unicellular को prokaryotic कहते हैं और मनुष्य के सरीर में नहीं amoeba और हम लोगों के सरीर में eukaryotic होता है तो याद रखिएगा unicellular is also known as prokaryotic and multicellular is also known as eukaryotic तो human beings are eukaryotic देखिए माल लिजे ये cell है थोड़ी देर के लिए अब इस cell के अंदर अगर एक center हो यानि जिसे आप लोग nucleus कहते हैं अगर ये nucleus है तो याद रखिएगा ये जो आपके सामने nucleus है nucleus अगर absent है तो ध्यान रखिएगा वो prokaryotic cell होगी और nucleus अगर present है तो वो eukaryotic cell होगी तो हमारे कहने का बहुत simple मतलब और अर्थ है कि अगर prokaryotic है तो nucleus absent होगा और अगर eukaryotic है तो nucleus present होगा ये एक simple सी बात है जो आपको समझ में आ गई होगी अब देखिए prokaryotic का size कितना होता है ये micrometer में होता है यानि बहुत छोटा याद रख लीजेगा small size है 1 to 10 micrometer nucleus reason ठीक है क्रोमोजोम सिंगल होता है और membrane bound cell organs absent यानि membrane bound cell organs का मतलब ये होता है जैसे मान लोग कोई organ है तो इसके चारो तरफ membrane नहीं पाई जाए इसका अजस्ट उल्टा यहां देख लो पांच से 100 micrometer ये होता है nuclear reason होता है well defined होता है आप देख लीजे यहां पर nucleus present होता है और हां more than one chromosome एक chromosome नहीं पाई जाए क्रोमोजोम क्या है chromosome is a transfer agent from present generation to next generation यानि एक एक सरीर से एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जो character transfer होता है उसी को ले जाने का काम कौन करता है तो हम उसे chromosome या गुणसूत्र के नाम से जानते हैं याद रखिएगा तो अब आपको यह समझ में आ गया होगा कि जो living organism केवल single cell में होते हैं उन्हें हम prokaryotic कहते हैं और जो कई cell में होते हैं उन्हें हम eukaryotic के नाम से जानते हैं prokaryotic में nucleus absent होगा और eukaryotic में nucleus present होगा यह एक simple सी बात है दूसरा आपको बताता हूँ आप लोगों को पता होना चाहिए size क्या होता है generally small 1 to 10 micrometer और 1 micrometer बराबर 10 to the power minus 6 meter इसी तरीके से आपके सामने ये सारी चीजे बनी हुई है ध्यान रखिएगा इस बात को आगे बढ़ते हैं देखिए ये आपके सामने एक cell structure है ये eukaryotic in some eukaryotic है वैसे जादा तर देखा जाये तो ये आपके सामने प्रो-karyotic versus eukaryotic है देखिएगा NCRT में आपके बना भी हुआ होगा देखो बेटा यहाँ पर देखोगे ये कम developed cell है और यहाँ पर आप देखोगे ये अधिक developed cell है तो इस cell को हम लोग कहते हैं cell membrane और इसे हम यहाँ देखो ribosome पाया जा रहा है ये nucleus हो रहा है ये capsule जिसको हम क कहते हैं cell wall पाई जा रही है ये एक बैक्टिरिया का structure है और ये आपके सामने एक plant का structure है देखिए cytoplasm है membrane है endoplasmig ribosome अच्छा अब एक बात बताओ हमारे सरीर में हात पैर क्या है body है body में ये हात पैर organ है तो ये सब क्या हुए इसे हम लोग body organ के नाम से जानते हैं यानि इसे हम लोग body organ कहते हैं अब आप ये कहोगे कि सर इसे हम body organ कहते हैं तो आखिरकार ये भी तो part है इसी लिए तो कहा जाता है कि ये cell organ है को सिकांग के नाम से जाने जाते हैं इसे हम देखो cytoplasmic membrane यानि चारो तरफ cell के जो membrane होती है उसे हम लोग जिल्ली कहते हैं endoplasmic reticulum, antastravigalica, ribosome, kendraka, kendrika, nuclear यानि kendraka, जिल्ली, galgy, kosadrabya, mitochondria, chloroplast ये सभी के सभी क्या होते हैं या kosika के अंग होते हैं और इनी को हम kosikang के नाम से भी जानते हैं यहां तक clear हो गया तो मनुष्य के सरीर में multicellular मनुष्य का सरीर multicellular होता है बहु कोश्की होता है ध्यान दखिएगा और हम इसे unicellular कहते हैं यानि इसमें रख पाया जाता है और इससे जादा कुछ नहीं पाया जाता ध्यान रखिएगा इस बात को चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए जो चीजें अभी मैंने आपको बताई हैं वही चीजें यहां पर लिखी हुई है देखिए ध्यान से सबसे छोटी प्रोकरियोटिक कौन है माइको प्लाजमा लार्जिस्ट प्रोकरियोटिक क्या है औस्टिच एग आपको हमेशा व्याद रखना होगा जितने भी संसार में अंडे होते हैं चाहे वो इतना बड़ा अंडा हो और चाहे वो इतना बड़ा अंडा हो सारे अंडे एक कोस्की होते हैं, सारे अंडे प्रोकरियोटिक होते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है? अच्छा, longest cell in human body, neuron जिसको कहा जाता है, largest cell in human body, ovule है, smallest cell in human body, sperm है, यानि सबसे छोटा प्रोकरियोटिक माइकोप्लाजमा है, सबसे बड़ा प्रोकरियोटिक सुतुर मुर्ग का अंडा माना जाता है, और मनुष्य के सरीर में सबसे लंबी कोसी का neuron, सबसे बड़ी कोसी का अंडाडू, और सबसे छोटी कोसी का सुक्राडू के नाम से जाने जा आप लोगों को शायद मालूम होगा, मैं बता देता हूँ, कि मान लिज्जे एक हाथी है, और मान लिज्जे मैं हूँ, और एक चीटी है, अब आप एक बात बताओ, मान लोगों चीटी में नियूरॉन एक सेंटीमीटर का है, तो क्या हम लोगों के सरीर में वो बड़ा होगा नहीं वो भी एक सेंटीमीटर का होगा और हाथी में भी वो क्या होगा एक सेंटीमीटर का होगा इसका मतलब आप समझते हैं इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब एक बहुत ही सिंपल चीज होती है ध्यान से समझिएगा जो मैं बोलने जा रहा हूँ इसका मतलब यह होता है कि मनुष्य के सरीर में चाहे हाथी का सरीर हो चाहे चीटी का सरीर हो सब में कोसिका का size तो एक होता है लेकिन जैसे जैसे सरीर बढ़ता हुआ चला जाता है जैसे जैसे body increase करती है वैसे वैसे number of cells बढ़ती जाती है इसका मतलब यह हुआ कि किसी भी जीव में या किसी भी जानवर या जन्त में कोसिका का आकार तो समान होता है लेकिन कोसिका की संख्या अलग-अलग होती है हाथी में कोसिका की संख्या अलग होगी लेकिन neuron का size अगर हमारे में भी वही है तो हाथी में भी वही होगा तो इसका मतलब देखिए लिखा हुआ है, size of the cell remains same, but quantity of cell always change in the different animal, ठीक है, ध्यान रखिएगा, अच्छा, यानि कोसिका का आकार सदयो और परिवर्तित रहता है, जबकि कोसिका की संख्या सदयो परिवर्तित रहती है, एक सिंपल सी बात है, ध्यान रखिए, अब बात ये आती है कि मनुष्य या जीव तो इस संसार में बहुत पहले से हैं, तो आकिरकार इनके बारे में जानकारी मिली कैसे कि इस मनुष्य के सरीर को या किसी की भी बाडी को बनाने में कोसिका का हाथ है, तो सबसे पहले एक साइंटिस्ट हुआ करते थे, जेकेरियस जैंसन, जिन्हों ने सूश्मदर्सी की खोज की थी, और इलेक्ट्रोन सूश्मदर्सी की खोज, नॉल एन रसका ने किया था, यानि माइक्रोस्कोप वाज डिसकवर्ड बाई जेकेरियस जैंसन, एलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोप वाज डिसकवर्ड बाई नॉल एन रसका, और आपको एक ची उस कॉर्क को और कॉर्क किस चीज का बना हुआ था जानते हो आप बार्क का बना हुआ था बार्क मतलब पेड़ की च्छाल ये जो बार्क है पेड़ की च्छाल का बना हुआ था और जब इन्होंने इसका एक सेक्षन काटा तो इनको मदमक्खी की छत्ते की तरह यानि जो हान तो याद रखना 1665 यानि 1665 में रोबर्ट हुक ने अपने ही थुरू बनाई गई माइक्रोस्कोप से सेल की खोज की थी बॉटल के कॉर्क में और इन्होंने डेड सेल खोजा था तो डेड सेल वाज डिस्कवर्ड बाई रोबर्ट हुक इन 1965 यानि मृत कोशिका की खोज रोब यह देखिए जीवित कोशिका की खोज लिवन हॉक नाम के साइंटिस्ट ने किया था पॉंड वाटर यानि सेवालों में तो कहने का मतलब यह है कि डेड सेल वाज डिस्कवर्ड बाई रोबर्ट हुक इन बॉटल कॉर्क और लिविंग सेल वाज डिस्कवर्ड बाई लिव यह जैंसन बट इलेक्ट्रों माइक्रोस्कोप 1950 की बात है बहुत ही एडवांस लेवल का जो खोजा गया उसे हम कहते हैं नौल एंड रसका ने इलेक्ट्रों माइक्रोस्कोप की डिस्कवर्ड की थी रोबर्ट हुक ने डेड सेल खोजा था और लिवेन हुक ने लिविंग सेल की डिस्कवरी की थी आगे बढ़ते हैं what is a cell made up of what is the structural organization of the cell अब चलिए आगे देखते हैं देखिए यह आपके सामने है एक सेल का structure है उस structure को अभी मैंने आपको थोड़ी दिर पहले ही सारा सब को समझाने की कोशिश की है यह animal सेल है और यह plant सेल है और अभी अभी just आपक होते हैं सभी सेल के बने होते हैं बस सेल का structure थोड़ा बहुत अलग होता है चुकि हम अपना food नहीं बना सकते इसलिए हमारे अंदर chloroplast नहीं होगा लेकिन plant अपना food खुद बना सकते हैं इसलिए उनमे chloroplast होता है हरित लबक होता है तो कुछ चीजें plant में होती हैं human beings में होत तो बहुत सारे अंतर होते हैं और ये जितने भी नाम लिखे हुए हैं इन्हें हम cell organs कहते हैं च्योंकि cell के अंदर पाया जाने वाला cell organ कहलाता है और body के अंदर पाया जाने वाला body organ कहलाता है ये एक simple सी बात है तो आएए इनी सब की चर्चा आगे की और भी करते हैं हम में आपको समझाने का हम प्रयास करेंगे तो आईए आपको समझाते हैं plasma membrane and cell membrane देखिए cell wall and cell membrane both are found in plant cell कहने का मतलब यह है कि अगर मैं पौधों की बात करूं तो यह जो इससे पहले वाला structure देखिए यह देखिए अगर मैं plant की बात करूं तो plant की अगर मैं बात करता हूं तो यह बाहर वाला जो cell wall है और जो cell membrane यहाँ दो देख लीजिए आप दो दिख रहा होगा एक यह दिख रहा है एक यह दिख रहा है तो cell wall and cell membrane कोशिका भितिवा जिल्ली दोनों कहा पाई जाती है plant cell में लेकिन plant और animal cell में सबसे बड़ा difference क्या है plant और animal cell में जो सबसे बड़ा difference है वह difference होता है cell wall का cell wall absent in animal cell but cell wall present in plant cell और animal cell में केवल जो बाहरी wall होती है वह cell membrane पाई जाती है तो आईए आगे देखते हैं देखिए यहाँ पे आपके सामने बना भी हुआ है आप समझ गए होंगे only cell membrane found in animal cell, plant cell is made up from cellulose पाउधों की कोसिका cellulose की बनी होती है यानि पादप कोसिका cellulose की बनी होती है cell membrane are made up from phospholipid and protein यानि कोसिका जिल्ली फास्फो लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है कोसिका जिल्ली फास्फो लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है ध्यान रखिएगा इस बात को और पौधों की कोसिका किस चीज की कोसिका अभित्ति किस चीज की बनी होती है तो cellulose की बनी होती है अब देखिए bacterial cell wall made up from chitin यानि जो bacteria की cell wall होती है वह chitin की बनी होती है plant की cell wall जो है वो किस चीज की बनी होती है ध्यान रखिएगा cellulose की और animal cell में किसी भी तरीके का कोई भी cell wall नहीं पाया जाता है और cell membrane made up from phospholipid and protein clear हो गया basic difference in between plant cell and animal cell is cell wall cell wall present in a plant cell but cell wall absent in animal cell एक बहुत simple सी बात है जो समझ में आ गई होगी आपको अब आईए बात करते हैं chloroplast की तो chloroplast only found in plant cell यानि पौधों की कोशिकाओं में ही chloroplast पाया जाता है और किसी भी की कोशिका में chloroplast नहीं पाया जाता है ध्यान रखिएगा तो chloroplast केवल और केवल किस में पाया जाएगा तो ध्यान रखिएगा chloroplast found in plant cell समझ में आगई बात ध्यान रखिए चलिए आगे बढ़ते chloroplast की खोज किस ने किया था expensure तो chloroplast की खोज इस चिंपर महोदय ने किया था chloroplast की खोज इस चिंपर महोदय ने किया था ध्यान रखिएगा और जानते हैं light react of photosynthesis found in granum and dark reaction found in stroma देखिए आपके सामने यहाँ पर एक structure बना हुआ है ध्यान से देखिएगा यह stroma है और यह gramma है तो जानते हैं जब पौधे अपना खाना खुद बनाते हैं तो वो एक process करते हैं वो आप 10th में पढ़ेंगे ठीक से उसे हम लोग कहते हैं photosynthesis और प्रकास संसलेशन की जो क्रिया होती है उस प्रकास संसलेशन की जो क्रिया है वह दिन और रात दोनों में होती है जब दिन में होगी तो हम उस क्रिया को कहेंगे ग्रेनम में हो रही है और जब वह रात में होगी तो हम उसे कहेंगे स्ट्रोमा में हो रही है, ग्रेनम और स्ट्रोमा दोनों के दोनों क्लोरोप्लास्ट के पार्ट हैं, ये हमेशा याद रखिएगा, आगे बढ़ते हैं, क्लोरोप्लास्ट, also known as kitchen of the cell, क्लोरोप्लास्ट को हम कोसिका का kitchen भी कहते है, आपको पता होना चाहिए, क्लोरोप्लास्ट को हम kitchen क्यों कहते हैं, क्योंकि आपको पता होगा, खाना यहीं बनता है और खाना कहीं भी नहीं बनता है यानि क्लोरोप्लास्ट के भीतर ही खाना बनता है और कहीं भी खाना नहीं बनता इसलिए कहा जाता है क्या क्लोरोप्लास्ट is kitchen of the cell colorful part due to chlorochromoplast and colorless part due to leukoplast तो यह सब चीज़ें आपको जानना होगा यह PDF हम आपको available करवा देंगे ताकि आप अच्छे से इसको समझ जाईएगा अगला चलते हैं राइबोजोम देखिए सारे के सारे cell organ हैं उनको एक एक करके मैं define कर रहा हूँ यहाँ पर देखिए जैसे वहाँ पर chloroplast की खोच किस ने तिया इस चिंपर ने किया था तो ऐसे ही राइबोजोम वह डिसकोवर्ड बाई पैलेडे और S का मतलब होता है यहाँ पर सेडबर्ग यूनिट क्या होता है सेडबर्ग यूनिट और protein synthesized by ribosome, protein का sensation ribosome के द्वारा होता है देखो, मनुष्य के सरीर में 22 तरीके के protein पाये जाते हैं, 11 उसके सरीर में ही बन जाते हैं और 11 वह outsource करता है ज्यान रखिएगा तो protein बनाने का काम ribosome का होता है, खाना बनाने का काम chloroplast का होता है ज्यान रखिएगा और ribosome is also known as protein factory of the cell, जैसे chloroplast kitchen of the cell, वैसे ही protein factory of the cell किसको माना जाता है तो याद रखिएगा, protein factory of the cell तो ये आपके सामने ribosome है, ठीक है देखो, ये दो तरीके के होते हैं, एक तो है 80S और एक होता है 70S और सुनो, जो 80S होता है, वो higher living army, यानि हम लोगों में पाया जाता है और bacteria में क्या होता है, 70S पाया जाता है और याद रखिएगा, S का मतलब होता है, sedberg unit, इदर देखो एक बड़ी unit होगी, एक छोटी unit होगी तो अगर मान लीजिए हम 70 की बात करते हैं, थोड़ी देर के लिए तो 70 में जो 60 वाला, 50 वाला portion है, ये बड़ा वाला होगा और ये 30 वाला, ये छोटा वाला होगा इसी तरीके से दोनों मिल जाते हैं, सेडिमेंट हो जाते हैं इसी को हम लोग बोलते हैं, सेडिबर्ग unit के नाम से इसको जानते हैं और ribosome is also known as protein factory of the cell और ribosome में ही protein का निर्माड होता है इसलिए हम इसे protein factory of the cell के नाम से जानते हैं देखी अगला आरगन कौन सा है, अगला आरगन है cytoplasm and pluroplast, देखो कोशाद रव्य और जियूद रव्य discovered by पुरकिंजे, इसकी खोज किस ने किया था तो ध्यान रखिएगा, इसकी खोज पुरकिंजे ने किया था ठीक है, cytoplasm is made up from mineral, water and protein देखो, cyto मतलब cell, study of cell is known as cytology ध्यान रखिएगा, यह एक बहुत basic चीज है, यह आपको पता होनी चाहिए, ठीक है अब देखो, cyto मतलब cell, plast मतलब liquid, proto मतलब cell, plasm मतलब liquid, तो ध्यान रखिएगा, यह सारा का सारा क्या है liquid वाला portion है, और liquid होगा तो definitely water होगा water में ही protein होगा, और उसी में mineral होगा तो यह देखिए, यह जो liquid वाला portion है ना, इसी को हम लोग cyto plasm के नाम से जानते हैं, जान रखिएगा, और सुनिए अगर यह kendra का है, तो इसके अंदर भी liquid होगा इसके अंदर का liquid और अगर बाहर का liquid मिल जाए तो हम उसे कहते हैं, protoplasm, क्या बोलते हैं, protoplasm और protoplasm is also known as physical base of the cell, यानि protoplasm को हम कोशिका का भौतिक आधार भी कहते हैं, केंदर का द्रब्य और बाहर कोशिका का द्रब्य आपस में मिल जाए, तो हम उसे क्या कहते हैं, हम उसे physical base of the cell के नाम से जानते हैं, और physical base of the cell is known as protoplasm, यानि हम उसे protoplasm के नाम से भी जानते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं बटा, चलिए, अब ये है vacuels, vacuels जो खाली जगा होती है, और सुनिए, खाली जगा सबसे ज़्यादा plant cell में पाई जाती है, यानि सबसे ज़्यादा खाली जगा कहां होती है, तो हम उसे plant cell के नाम से जानते हैं, maximum खाली जगा कहां होती है, plant cell में होती है, अब इदर देखिए ध्यान से हमारे cell में, ठीक है, if vacuels found in animal cell, then it is smaller size and large in number, माल लिजए, मैं आप से ये कहता हूँ, कि अगर ये plant cell में vacuels ज़्यादा खाली जगा है, तो इसका size बड़ा होगा और number कम होगा, माल लिजए, ये animal cell में है, तो इसका size छोटा होगा, और number ज़्यादा होगा, ध्यान रखिएगा इस बात को, यानि in plant cell, large in size, small in number, and याद रखिएगा, जहनतो fill pigment found in vacuels, जिससे flower का color decide होता है, तो vacuels cell के अंदर एक खाली जगा है, ये हमेशा याद रखिएगा, देखिए, ये आपके सामने lysosome, lysosome क्या है, lysosome की खोच किया था, डी डूए नाम के scientist ने, lysosome को हम पाचक फैली या digest to bag कहते हैं, suicidal bag भी कहते हैं, क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये एक तरीके से digest to enzymes होता है, और याद रखिएगा, यह अपनी cell को ही digest कर जाता है, इसी लिए हम इसको digest to bag या suicidal bag of the cell के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा, तो याद रखिएगा, यह जो enzyme होते हैं, अगर यह फट जाएं, तो cell के अंदर चले आएंगे, और यह अपने cell को ही digest कर जाता है, और हाँ, लाइसोसोम की संख्या सरवाधिक, लीवर में पाई जाती है, लीवर क्या करता है, अपनी cell को ही damage करता रहता है, और बनाता रहता है, reconstruct करने का काम करता रहता है, तो suicidal bag of the cell कौन है, तो याद रखिएगा, लाइसोसोम, देखिए, गॉल्जी complex, गॉल्जी complex भी जो है, discovered by Camilo Golgi, Golgi complex is also known as traffic inspector and transport manager of the cell, क्योंकि या आने जाने वालों को, यानि जो भी material आता है, जो भी material जाता है, इन सब को control करने का काम किसका है, इसी का, और manage करने का काम किसका है, इसी का, इसी लिए हम इसको transport manager and traffic inspector of the cell के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, और याद रखना बिटा, आने जाने वालों को transport करता है, जो essential चीज़ें हैं, वो आती हैं, और जो खानिकारक चीज़ें हैं, वो जाती हैं, इसी लिए हम इसको क्या बोलते हैं, transport manager of the cell के नाम से भी जानते हैं, जान रखिएगा, तो बहुत simple है, चीज़ें बस दो दो तिन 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 लाइन में आपको चीज़ें समझनी हैं, जान रखिएगा, चलिए, तो आज के लिए मैं इतना ही रखूँगा, और अगली class में, देखिए आपके लिए thank you भी आ गया ह thank you को भी देख लीजिए, और अगली class में इसी cell का दूसरा part आपको पढ़ाया जाएगा, तब तक के लिए thank you